अगर फ्रेंट्स आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो पास में बैल आइकन है उसको भी प्रेस कर दे जिसे की जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँगी तो आपके पास सबसे पहले पहुच पाएगी तो चलिए चुरू करते हैं रेसिपी को अंडा मैगी मसाला बनाने के लिए लेने हैं मैगी के पैकेट, यह मैंने दो मैगी के पैकेट लिए हैं और दो मैगी के पैकेट के साथ मैंने लिए हैं दो अंडे, एक मीडियम साइज का बारी कटा हुआ प्याज, दो छोटे साइज के बारी कटे हुए टमाटर, आदा छोटी चम्मच से कम हल्दी, तीन चोथाई चोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन चोथाई चोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक हरी मिर्च कटी हुई, एक चोटी चम्मच नमक या फिर नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे, और लेना है ओल, लगबग दो बड़े चम्मच, सबसे पहले गैस पर एक पैन रखकर उसमें दो चोटे चम्मच ओईल डालेंगे ओईल ज्यादा नहीं डालना है अभी ओईल को हलका सा गरम होने देंगे ओईल के हलका सा गरम होने के बाद गैस को अभी लो कर देंगे और इसमें अंडा डालेंगे अंडे को इस तरह तोड़ कर फिर डालेंगे इसमें पहले से mix भी नहीं करके रखना है अंडे को direct pan में ही डालना है इसी तरह से दूसरे अंडे को भी डालूँगी मैं pan में गैस को अभी मैंने लो रखा है और कुछ सेकेंड्स के लिए अभी अंडे को इसी तरह से रहने दाएंगे pan में कुछ सेकेंड्स के बाद अभी नहीं mix कर लेंगे अच्छे से कंज दीर बाद आप देखेंगे कि जो अंडा है वो ड्राइ होने लगा है तो अभी low medium flame पर इसे लगबग आदा से एक मिंट तक इसी तरह mix करते रहेंगे का अ हुआ है को अ यहां डिको मैंने फ्राए कर लिया है लगबग एक मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर अभी से अलग प्लेट में निकाल लेंगे अब पेन में दो छोटे चम्मच के लगबग ओईल फिर से एड़ करेंगे और ओईल को गरम होने देंगे ओईल के गरम होने के बाद इसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे और हरी मिर्च भी डाल देंगे अभी इसमें अभी इनको फ्राय कर लेंगे हलका सा और गैस की फ्लेम हाई से मीडियम के बीच में रखेंगे प्याज को मैंने भून लिया है ज्यादा भी नहीं भूनना है प्याज को तो इसमें अभी जो बारी कटे हुए टमाटर हैं उनको डालेंगे और मिक्स कर देंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें नमक डालेंगे जिससे कि जो टमाटर है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं और अच्छे से मैश भी हो जाएं मिक्स कर लेंगे नमक को और लगबग एक मिनट तक हाई टू मीडियम फ्लेम पर इसी तरह से टमाटर को भून लेंगे और इस तरह मैश करते जाएंगे टमाटर को तमाटर को मैंने भून लिया है अच्छे से अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर लाल मिर्च धनिया पाउडर भी डाल देंगे मिक्स करेंगे और इसी तरह मिक्स करते हुए कुछ सेकिंड्स के लिए भून लेंगे मसालों को मसालों को अच्छे से भूनने के बाद इसमें जो अंडा प्राइ करके रखा है उसको डाल देंगे मिक्स कर देंगे अच्छे से मसाले मैं और इसी तरह मिक्स करते हुए लो मीडियम फ्लेम पर आंडे को थोड़ा सा पका लेंगे मसालों के साथ अब ये आधह मिननट तक मैंने अंडे को पका लिया है मसालों के साथ तो इसमें भी पानी एड़ करेंगे मैंने इसमें लगबग दो ग्लास पानी एड़ किया है और जो पानी का अमाउंट है लगबग आधह लीटर से थोड़ा कम है अभी इसको boil होने दाएंगे पहले पानी में उबाल आ गया है तो अभी इसमें डालेंगे टेस्ट मेकर जो मैगी के पैकेट के अंदर ही निकलता है वो डाला है मैने अभी दूसरा पैकेट भी डाल दूँगी मैं इसमें मिक्स कर देंगे अच्छे से में लध मीगी को ढालेंगे इसतर ऐसे तोड़ कर दालएगे जिसकी मिक्स करने में आसानी रहेगी यह दूसरा पैकेट भी डाल दिया मैने बची हुई मैगी भी डाल दूँगी मैं इसमें और मीग्स कर लेंगी अच्छे से और गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है मैने मैगी को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे लगवग आधा मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे आधा मिनट के बाद मैगी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब इसे ढखक कर लो मीडियम फ्लेम पर लगवग एक मिनट तक पकाएंगे और बीच बीच में आप इसे मिक्स भी करते रहें अब एक मिनट हो गया है मैगी को पकते हुए और इसको मिक्स करेंगे और अभी यह सर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है तो अभी गैस को ओफ कर देंगे और सर्व करने के लिए मैं इसे एक प्लेट में निकालोंगी तो आप भी बना कर देखिए यह अंडा मैगी मसाला बहुती टेस्टी लगेगी आपको अगर आप बिनान डेके बनाना चाहते हैं तो बिनान डेके भी बना सकते हैं तब भी बहुत टेस्टी लगती है और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है आप मुझे जरूर बताना कमेंट बॉक्स में अगर अच्छी लगी है तो प्लीज मे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो मिलती हूं नेक्स वीडियो में एक्स रेसेपी के साथ तब तक के लिए थैंक यू बाई बाई